Hi friends, welcome है हमारे GS India YouTube channels पर। आज हम बात करेंगे कि यूपीपीएससी का नर्सिंग ऑफिसर का एग्जाम्स जो Staff-Nurse का है, इसे हम कैसे solve करेंगे, ठीक है। कौन से क्वेश्चंस करने हैं, कौन से क्वेश्चन हमें छोड़ने हैं और क्वेश्चंस हमें कितने अटेम्प्ट करने हैं ताकि हमारा मेरिट लिस्ट में नाम आ जाए, ठीक है। तो हम यहाँ पर आज बात करेंगे, क्वेश्चंस नहीं है यहाँ पर, किसी प्रकार की कोई भी नॉलेजेबल बात नहीं करेंगे, केवल आपको बताएंगे यहाँ पर कि क्वेश्चंस पेपर्स को कैसे solve किया जाए विद इन टाइम। ओके, चलिए यहाँ पर देखते हैं जो टोटल क्वेश्चनों की जो संख्या है, टोटल क्वेश्चन एक सौ सत्तर होंगे। कितने होंगे? वन सेवेंटी, एक सौ एक सौ सत्तर क्वेश्चन होंगे, वन सेवेंटी क्वेश्चन होंगे। टोटल जो मार्क्स होंगे, एक क्वेश्चन आधे नंबर का है, कितने का है? आधे नंबर का एक क्वेश्चन है, वन बाई हाफ। ओके, और टोटल जो मार्क्स हैं वो पचासी नंबर्स हैं। कितने? एक सौ सत्तर का जब आप टोटल्स करेंगे तो कितना आएगा? पचासी मार्क्स आएगा। टाइमिंग की जो बात की जाए तो एक सौ बीस मिनट टाइमिंग होगी, मतलब दो घंटे टाइमिंग होगी आपके लिए, ठीक है। इसका मतलब देखिए यहाँ पर एक सौ बीस मिनट आपको दिए गए, एक मिनट भी एक क्वेश्चन के लिए नहीं, टाइम बहुत कम पड़ेगा सभी स्टूडेंट के लिए, टाइम सभी के लिए बहुत कम पड़ेगा, इसलिए जो लोग टाइम को मैनेज कर ले जाएंगे उन्हीं का सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। बाकी नॉलेज आपका धरा का धरा रह जाएगा। इसलिए आप लोग क्या करेंगे, जितने भी आपको क्वेश्चन आएंगे एक बार में क्वेश्चन पढ़ें, दोबारा उसे मौका ना दें, ठीक है। एक बार क्वेश्चन पढ़ें, क्योंकि आपको ओ एम आर सीट भी फिल करनी है, तो एक बार क्वेश्चन पढ़ेंगे और उसे तुरंत मार्क करेंगे, तुरंत उसे solve करेंगे, ठीक है। जितने भी क्वेश्चन आपको पहले राउंड में आ जाए, एक घंटा आपको इतनी स्पीड में चलना है, एक सौ बीस मिनट का टाइमिंग है, मतलब दो घंटे का टाइमिंग है, ठीक है। साठ मिनट आपको इतनी स्पीड में चलना है ताकि आपके जो क्वेश्चन हो वो हंड्रेड क्रॉस हो जाए, ठीक है। सौ क्वेश्चन आपको क्रॉस कर देने हैं, ठीक है, एक घंटे में। वो आपको क्वेश्चन आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं इस बात पे नहीं निर्भर करता, लेकिन आपको क्या करना है, हंड्रेड क्वेश्चन क्रॉस कर देना है, तब आप paper अटेम्प्ट कर पाओगे पूरा कि हाँ हमने इतना पेपर्स अटेम्प्ट किया है। इसलिए इन बातों का ध्यान रखना, पेपर्स में आपको टाइम कम पड़ेगा क्योंकि साथ में आपको ओ एम आर सीट भी फिल करनी है, ठीक है। और टोटल क्वेश्चन सत्तर है और टाइमिंग है एक सौ बीस मिनट, इसका मतलब पंद्रह पंद्रह बीस सेकंड के आसपास एक क्वेश्चन को आप पढ़ेंगे, जल्दी से पढ़ेंगे, एक बार में पढ़ेंगे और तुरंत आंसर देंगे। अब यहाँ पर देखेंगे कि देखिए आपके लिए जो क्वेश्चन आएंगे, जैसे कि नर्सिंग से जो आपका मेन सब्जेक्ट है एक सौ बीस नंबर के क्वेश्चन आएंगे, हिंदी से कितने आएंगे, बीस क्वेश्चन आएंगे, GK GS करेंट अफेयर से टोटल कितने आएंगे, तीस क्वेश्चन आएंगे। टोटल अगर करेंगे इनको तो एक सौ सत्तर क्वेश्चन हो जाते हैं। कितने हो जाते हैं, एक सौ सत्तर क्वेश्चन हो जाते हैं। तो आपको यहाँ पर पता नहीं चलेगा कि आप हिंदी कब solve करेंगे, ये कब solve करें, ये paper कहाँ पर है, ठीक है। आप क्या करना, आपको ये नहीं solve करना कि हिंदी हम बाद में solve करेंगे, GK GS बाद में solve करेंगे। जो क्वेश्चन आपको फर्स्ट राउंड में आ जाएंगे, दो राउंड आपको लगाने हैं, ठीक है, एक घंटे मतलब साठ मिनट। और जिन लोगों के पास वॉच नहीं है, ठीक है, डिजिटल वॉच वहाँ पर नहीं चलती, एनालॉग वॉच आप ले जा सकते हैं। एनालॉग का मतलब होता है जिसमें आप कोई नंबर का मल्टीप्लीकेशन नहीं कर सकते, वो घड़ी आप लेके जा सकते हैं वहाँ पर, ठीक है। कोई भी घड़ी लेके जा सकते हैं आप, वॉच अपनी लेके जा सकते हैं। हो सकता है आपको Examination hall पर वॉच ना मिले, ठीक है, फिर भी आप जो भी पाओ जो भी पाओ अपनी लेके जाओ, ठीक है। किसी तरह के जिसमें कैलकुलेशन नहीं किया जा सकता वो आप वॉच लेके जा सकते हैं, अलाउड है आपके लिए, ठीक है।
और इसमें जो भी आपको क्वेश्चन आएंगे एक बार में आप पढ़ेंगे तुरंत उसका आंसर देंगे। जो माइंड पहली बार आपका कहेगा ये आंसर आपका सही है, ए सही है या बी सही है, आप उसी को मार्क करेंगे, ठीक है। दोबारा किसी क्वेश्चन को आप प्रभावित होकर बहुत देर तक नहीं देखना है, ठीक है। पता चला किसी क्वेश्चन से आपको प्रभावित हो गए और उसको बहुत देर तक देख रहे हैं कि अरे ये तो हमारा फंस गया क्वेश्चन, हमें आ गया, आए या तो ठीक है, ना आए तो ठीक है, ठीक है। अगर समझना आपको मान लो कि हंड्रेड क्वेश्चन ही आ रहे हैं पेपर में, ठीक है, टोटल क्वेश्चन कितने आ रहे हैं, हंड्रेड क्वेश्चन ही आ रहे हैं, तब आपको तुक्का लगा देना है, ठीक है, तब आपको तुक्का लगा देना है। क्यों लगा देना है? क्योंकि हंड्रेड के ऊपर ही आज सिलेक्शन होगा यहाँ पर, ठीक है, हंड्रेड के ऊपर ही सिलेक्शन होगा। मिनिमम जो पासिंग मार्किंग है वो हम ऑलरेडी आपको बता चुके हैं कितना परसेंटेज आपको लाना है, लेकिन फिर भी जो लोग 120 के आसपास रहेंगे, 120 क्वेश्चन उनका सेफ है, ठीक है, 120 क्वेश्चन जो लोग सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है, उनका सिलेक्शन है। लेकिन आपको सॉल्व कितने तक करना है, 170 क्वेश्चन में आपको सॉल्व कितने करना है, कम से कम 140 150 तक तो आपको जाना ही जाना है, ठीक है। इससे जो नीचे है उनका कुछ होने वाला नहीं है, ठीक है, बाद में वही पछताना होगा। इसलिए जो मैं कहता हूँ इन सभी बातों को अनुसरण करना, आपको ज़्यादा से ज़्यादा कटाई के लिए ज़्यादा से ज़्यादा बुआई की ज़रूरत होती है, ठीक है। आप पता चला कि वहाँ पर चालीस परसेंट मार्किंग है पास होने की और पता चला कि आप चालीस ही क्वेश्चन सॉल्व करके आ रहे हैं। हो सकता है आपको कुछ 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 क्वेश्चन ऐसे होंगे जो गलत कर दिए जाएंगे कमीशन की तरफ से आपके क्वेश्चन, ठीक है। हमेशा हर बार ऐसा होता है, री आंसर की आती है, दोबारा आंसर की आती है यूपीपीसीएस की, ठीक है। तो इसलिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है, क्वेश्चन एक बार में पढ़ो, तुरंत उसका आंसर देने की कोशिश करना, ठीक है। ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है किसी भी क्वेश्चन में। अगर आप किसी भी क्वेश्चन में ज़्यादा टाइम वेस्ट करोगे तो फिर आपके लिए प्रॉब्लम्स होगा, आप पेपर अटेम्प्ट नहीं कर पाओगे, फिर डिप्रेशन में जाओगे, फिर लगेगा पेपर छूट रहा है। इसलिए आपके पास जो 120 मिनट है उनमें से 60 मिनट आपको, ठीक है, पेपर मिला नहीं, आपने अपना स्टडी चालू कर दिया, ठीक है, पढ़ना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि बीच में भी आपको दो चार पाँच मिनट खा जाएंगे, क्योंकि आपका क्या होता है, आपका अंगूठा लेने आ जाएंगे, साइन कराने आ जाएंगे, फोटो, एडमिट कार्ड, ये सब मैच करने के लिए दो चार दस मिनट इसमें भी चला जाएगा आपका। तो इसलिए जो एक घंटा हो शुरुआत का, ठीक है, आप इन बातों का ध्यान रखना, आपके पास समय बहुत कम पड़ेगा कर, और जो लोग समय को मैनेज कर ले जाएंगे उन्हीं का सिलेक्शन हो जाएगा। पेपर ज़्यादा टफ नहीं होगा, ठीक है, पेपर ज़्यादा टफ नहीं होगा, इससे आप ज़्यादा भयभीत ना हो कि पेपर बहुत टफ होगा, नहीं, पेपर आप क्वेश्चन पढ़ो, आंसर आए तो मार्क करो, क्वेश्चन पढ़ो, आपने इतना ही ज़्यादा पढ़ लिया होगा, अगर आपने अच्छे से तैयारी की गई की होगी तो आपने अच्छे से पढ़ लिया होगा। क्वेश्चन पढ़ो, आंसर दो, क्वेश्चन पढ़ो, आंसर दो, और साथ में मार्क करते चले जाओ। अगर हो सकता है एक घंटा आप सॉल्व करते हैं फर्स्ट राउंड में एक घंटा, तो हो सकता है पहले क्या करो, क्वेश्चंस को पूरे एक घंटा तक पूरे सॉल्व करके चला दो, उसमें मार्क कर देना, ठीक है। पेपर में ये नहीं है, उसमें मार्किंग कर देना, pen pen pencil black pen लेके जाना है, ठीक है, डॉट वाला पेन लेके जाना है, ठीक है, आपको डॉट वाला, ये जेल पेन नहीं चलता वहाँ पर, डॉट पेन जिससे आपको फिल करना है, ठीक है। क्या करना है, क्वेश्चन पहले हंड्रेड तक पढ़ते चले जाओ और पूरे मार्क करते चले जाओ एक बार में। कोई भी क्वेश्चन में आपको रिव्यू नहीं करना किसी भी क्वेश्चन में, क्योंकि अगर रिव्यू करोगे तो आप रह जाओगे। ये आपका केवल स्मार्टनेस का टेस्ट लिया जा रहा है, ना कि आपके नॉलेज का ज़्यादा कुछ, ठीक है। नॉलेज का टेस्ट तो आपके हो ही जाएगा वो, अगर आपको क्वेश्चन आएगा तुरंत आंसर मार्क करोगे, ठीक है। लेकिन जो बंदे इसमें वही सिलेक्ट हो पाएंगे जो लोग थोड़ा स्मार्टनेस से यहाँ पर paper को सॉल्व करेंगे। मतलब क्वेश्चन पढ़ा आंसर दिया, क्वेश्चन पढ़ा आंसर दिया, बाद में पाँच मिनट में गोला फिल करने के लिए हंड्रेड क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आप खरगोश की तरह आराम मत करने लगना कि अरे हमने तो सौ क्वेश्चन सॉल्व कर लिया, अब लाओ एक नींद मार लें। नींद मारने का मतलब आपको ज़्यादा वहाँ पर रेस्ट नहीं लेना, ठीक है। क्वेश्चन को पढ़ा, मार्किंग किया, ब्लैकिंग किया आपने, गोला आपने फिल किया, गोला फिल करने के बाद पाँच मिनट के अंदर करना, ठीक है। आपको जो उसमें ऐसे लिखा होता है, ठीक है, जैसे कि ए लिखा होता है, फिर बी लिखा होता है, आपको केवल जो बी दिख रहा है इसको ब्लैक इन कर देना है पूरा, थोड़ा फास्ट करना है, ठीक है, ये जितना जल्दी हो सके उतना फास्ट, ठीक है। आज थोड़ा प्रैक्टिस कर लेना और जाने से पहले थोड़ा प्रैक्टिस कर लेना, दो तीन काले पेन लेके जाना, ठीक है, एक नीला डॉट पेन लेके जाना, दो तीन काले पेन लेके जाना। एडमिट कार्ड अपना लेके जाना है, जिसके पास एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड तो सभी के पास होगा ही, एडमिट कार्ड, आधार कार्ड लेके अपना जाना है, ठीक है। जिनके पास नहीं वो पैन कार्ड लेके जा सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस लेके जा सकते हैं, बैंक पासबुक भी लेके जा सकते हैं। इतनी चीज़ें आप वो आईडी के रूप में लेके जा सकते हैं, ठीक है। तो इन सभी बातों को आप ध्यान में रखना और paper को जितना क्विक हो सके उतना क्विक सॉल्व करना। और जो लोग क्वेश्चन ज़्यादा सॉल्व करेंगे उन्हीं का सिलेक्शन हो पाएगा, जो लोग paper ज़्यादा सॉल्व नहीं कर पाएंगे, पता चला कि वो लोग मेरिट मान लो कि एक बात समझ लो कि मेरिट मान लो कि हंड्रेड क्वेश्चन गए, उन्होंने हंड्रेड ही क्वेश्चन अटेम्प्ट किए paper में जाके। बहुत से स्टूडेंट होंगे जो ऐसा करेंगे, ठीक है, पता चला सौ क्वेश्चन ही अटेम्प्ट कर पाए, बाद में रो रहे हैं कि अरे यार हमारा तो paper छूट गया, हमने ऐसा किया वैसा किया। इस वजह से वो क्या करेंगे, paper को एक साथ ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व करेंगे, ठीक है। कम से कम सभी स्टूडेंट को क्वेश्चन एक सौ चालीस तो सॉल्व ही करने हैं, ठीक है, इतने तो होना ही चाहिए एक सौ चालीस, ठीक है, एक सौ चालीस, एक डेढ़ सौ के आसपास क्वेश्चन कम से कम तो अटेम्प्ट ही करना, ठीक है। देखिए हिंदी के क्वेश्चन काफ़ी सिंपल होंगे, अगर आपको एक बार में आए तुरंत मारो आंसर। विशेषण विशेष ये सारी चीज़ें जानते ही हो, सब कुछ जानते ही हो, ठीक है, कैसे paper को सॉल्व करना है। और जो भी paper आएगा आप एक बार में मैथ के जो भी क्वेश्चन अगर एक या दो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा दे देगा तो एक या दो देगा। पहली बात तो इस सिलेबस में नहीं, अगर बाय the way थोड़ा सा कमीनापन कर दिया, एक या दो क्वेश्चन दे दिया तो आपको ये क्वेश्चन इग्नोर कर देने, देखने ही नहीं, छोड़ो तुरंत, ठीक है। आपको इतने सारे क्वेश्चन मिलेंगे कि आप पेज पलटाते पलटाते उसको दस मिनट अपना गवा देंगे, ठीक है। क्वेश्चन पढ़ो तुरंत आंसर दो, क्वेश्चन पढ़ो तुरंत आंसर दो, ठीक है। तो इसलिए आपको थोड़ा स्मार्टनेस दिखानी है वहाँ पर जाके, ठीक है। वहाँ पर ये मत बताना है कि मैं पेन भूल गया, पेंसिल भूल गया, एडमिट कार्ड नहीं लेके गया अपना। उन्होंने बोला है कि आप एक सैनिटाइज भी लेके आए, सैनिटाइजर्स भी लेके जाना, मास्क लगा के जाना, ठीक है। हो सकता है एग्जामिनेशन में हाल में आपका निकलवा दिया जाए, लेकिन फिर भी आपको ये चीज़ें लेके जानी, क्योंकि अभी एक एग्जाम्स हुआ था आर्मी टेरिटोरियल ऑफिसर का, उसमें जिन लोगों के पास आ, मास्क वगैरह नहीं था और भी कई प्रॉब्लम्स नहीं थी, उनको एग्जाम्स नहीं देने दिया जा देने दिया गया, ठीक है। तो इसलिए इन सभी बातों का ध्यान रखना, जो चीज़ें एडमिट कार्ड में लिखी हैं उन चीज़ों की आज ही नाइट में तैयारी कर लेना और आपको लेके जाना है, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा paper को अटेम्प्ट करना है, ज़्यादा से ज़्यादा कटाई के लिए ज़्यादा से ज़्यादा बुआई की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। अब आपको ये समझना है कि आपको कितना क्वेश्चन सॉल्व करना है, ठीक है। मैंने बता दिया सबको चालीस परसेंट तो सबको लाना ही लाना है, वो किसी भी कैटेगरी से हो, ठीक है। कम से कम इतना तो परसेंटेज होना ही चाहिए। इसके ऊपर जाओ अच्छी बात है, इसके ऊपर जाओ अच्छी बात है, लेकिन चालीस परसेंट नंबर्स का मतलब ये है कि आपको मतलब कम से कम हंड्रेड के आसपास क्वेश्चन सॉल्व भी करना, तब आप थोड़ा सेफ मोड में आएंगे। मतलब हंड्रेड इतने सही होने चाहिए, ठीक है। बाकी जो बोला है एक सौ चालीस से एक सौ पचास क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है, कोई भी हो, किसी भी कैटेगरी से हो, ठीक है। एक सौ चालीस से एक सौ पचास क्वेश्चन अटेम्प्ट करोगे तब आपके कम से कम दस बीस क्वेश्चन तीस गलत हो जाएंगे। फिर, फिर भी आप अगर इतने क्वेश्चन गलत हो जाते हैं, एक सौ बीस क्वेश्चन सही है, ठीक है, आप सेफ जोन में आ जाएंगे, ठीक है, आप सेफ जोन में आ जाएंगे, फिर आपका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। इसलिए एक सौ चालीस से एक सौ पचास तक क्वेश्चन आपको सॉल्व ही करना है। जो लोग ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करते हैं अच्छी बात है। और हाँ, एक बात और ध्यान दें, देखिए क्वेश्चंस में, क्वेश्चन पेपर में क्या होता है, कुछ क्वेश्चन लास्ट में, लास्ट वाले जो पेज होते हैं उनमें सिंपल क्वेश्चन इंक्लूड किए जाते हैं, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन क्या होते हैं, इंक्लूड होते हैं। आप शुरुआत में ही ना आ, पता चला उलझ गए, किसी भी क्वेश्चन को देखा और तुमको बड़ी मज़ा आ गया उस क्वेश्चन को पढ़ के, बड़ा प्रभावित हो गया उससे, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना, हो सकता है लास्ट में बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन रखे हों, ठीक है। तो क्या करना, पहले बार पहला जो राउंड रहेगा एक बार में पूरा पेपर देख लो, ठीक है, पूरा पेपर एक बार में देखो, वन से लगा के वन सेवेंटी तक जो भी आए क्वेश्चन एक बार पढ़ो, एक बार आंसर मारो, पढ़ो आंसर मारो, पढ़ो आंसर मारो। आपके पास इतना समय नहीं मिलेगा। अगर आपने मान लो तीस मिनट भी लास्ट में छोड़े ना, तो आप इतना डिप्रेशन में चले जाएंगे कि आप क्वेश्चन पेपर नहीं सॉल्व कर पाएंगे। आपको लगेगा अरे हमारा तो ब्लैक एंड करना बाकी, बहुत से लोगों का ब्लैक एंड करना भी छूट जाता है, ठीक है। एग्जाम के पहले, एग्जाम एग्जाम क्विट होने से पहले आप तीस मिनट देख लेंगे, आपके कुछ क्वेश्चन से लीव तो नहीं रह गए, आप ब्लैक एंड तो नहीं छोड़ दिए कि मतलब आप काला तो नहीं कर पाए, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जो क्या करते हैं एक सौ सत्तर में एक सौ सत्तर सॉल्व करेंगे, ठीक है, एक सौ सत्तर में एक सौ सत्तर क्वेश्चन सॉल्व करते, फिर इसके बाद क्या कहते कि अरे हम तो भूल गए, लास्ट में वो वहाँ पर लड़ाई करते या कुछ भी करते, वहाँ पर कोई हल नहीं होता इन सब चीज़ों का, ठीक है। ये बेमतलब की बातें, वो अगर वहाँ पर कॉपी जमा हो रही तो जमा हो रही, ठीक है, वो तुम्हारे किसी प्रकार के आंसुओं को नहीं ध्यान देते, ठीक है, किसी प्रकार, क्योंकि रूल्स जो लागू होते वो सबके लिए वहाँ पर लागू होते, इसलिए साथ में आप हंड्रेड क्वेश्चन सॉल्व किए, इसका ब्लैक एंड कर डालो, ठीक है, पचास सॉल्व किए, इसको ब्लैक कर डालो, गोला फिल कर डालो। हमारा ब्लैक करने का मतलब है कि गोला फिल कर डालो, ठीक है। और इन्हीं बातों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को सॉल्व करना और जितना क्विक हो सके, ठीक है। क्वेश्चन इतने ज़्यादा हैं, आपको बहुत से क्वेश्चन ऐसे होंगे एक ही बार में देखते ही आंसर आ जाएगा, ठीक है। Pen pencil, admit card, Aadhaar card और पासबुक वगैरह, मतलब जिनके पास आईडी नहीं है वो पासबुक वगैरह भी लेके जा सकते हैं, क्योंकि पासबुक वगैरह से भी मिल जाता है, क्योंकि उसमें फोटो एड्रेस सब कुछ मेंशन होता है, ठीक है। तो जिनके पास नहीं, बाकी आप आधार कार्ड, पैन कार्ड, दो तीन ब्लैक पेन लेके जाएंगे डॉट वाले, ठीक है। और क्वेश्चंस को थोड़ा स्मार्टली सॉल्व करेंगे, और सैनिटाइज वगैरह अगर बोला गया है, मास्क वगैरह बोला गया है, सब चीज़ें बोली गई हैं शायद, ये सब कुछ आप लेके जाएंगे, ठीक है। क्योंकि बहुत ज़्यादा वहाँ पर बदतमीजी होती है कि और एग्जाम्स एग्जाम सेंटर में जाने से, जहाँ पर एग्जाम सेंटर हो आप वहाँ एक घंटे पहले कम से कम आप पहुँच जाएँ, ठीक है। क्योंकि हो सकता है आप पता चला कि आपके एग्जाम सेंटर पता चला तीस मिनट का रास्ता है, बीच में जाम लग गया, ना चाहते हुए भी कभी कभी ऐसा होता है, फिर उसी कहोगे कि यार हमारी किस्मत साथ नहीं दी, ठीक है। किस्मत इसमें सब कुछ साथ देगी, एक घंटा पहले पहुँचना है आपको किसी भी हालत में, ठीक है। अब आपको समझना है कि आपके घर से सेंटर कितनी दूर पर है, ठीक है। एक घंटा पहले आपको पहुँच ही जाना है, और जैसा बताया गया है ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है, ठीक है, ताकि आपका सिलेक्शन हो जाए। मेरी शुभकामनाएं, आप सभी का जरूर सिलेक्शन होगा। ज़्यादा घबराना नहीं, पेपर ज़्यादा टफ नहीं होगा, मैं कहता हूँ, ठीक है, पेपर ज़्यादा टफ नहीं होगा, ये आपके कॉन्फिडेंस के लिए है। आप आराम से पेपर देंगे।
कोई इतना पेपर बड़ा टफ नहीं है। और जिनके क्वेश्चन जित, जितना भी करेंगे, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा घर में आके पछताओगे कि अरे यार हम काल काश दो चार क्वेश्चन और अटेम्प्ट कर लेते, पंद्रह बीस और अटेम्प्ट कर लेते, यार पाँच क्वेश्चन के हम गोला ही नहीं फिल कर पाए, ठीक है। तो आत्मा की संतुष्टि के लिए पेपर को ज़्यादा से ज़्यादा अटेम्प्ट करना, ताकि बाद में ये ना मौका मिले कि यार हम ना थे यार हमें मौका ना मिला, ठीक है। इन सब चीज़ों का कोई मतलब नहीं रहता लास्ट में, ठीक है, समझ रहे हो मेरी बात को। तो इन सब बातों को ध्यान में रखना और पेपर अच्छे से सॉल्व करना ज़्यादा से ज़्यादा। ओके, चलते हैं हम, जल्दी मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching friend, best of luck all of you.